हेलो फ्रेंड्स, मैं dr. Sushila बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल times of ayurveda में। फ्रेंड्स, आज अपना टॉपिक रहेगा ibs irritable bowel syndrome के क्या कारण है और उसका आयुर्वेद में क्या ट्रीटमेंट है। तो अपन सीधा इसके कारणों पे आते हैं। मेन कारण है ibs का आपकी अग्नि का मंद हो जाना, जिसके कारण आपने जो भी भोजन किया है वो प्रॉपर रूप से डाइजेस्ट नहीं हो पाता और वो आपकी गुदा के द्वारा मल के रूप में कभी लूज मोशन और कभी कॉन्स्टिपेशन फॉर्म में आता रहता है। तो फ्रेंड्स, ये आपकी अग्नि मंद क्यों होती है, इसको अपन छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। आप जब भी चूल्हे पे भोजन पकाते हैं तो नीचे से जो ईंधन के रूप में लकड़ियाँ लगाई जाती हैं, अगर वो सही मात्रा में नहीं होती तो ऊपर रखा हुआ भोजन भी सही ढंग से नहीं पक पाता। अब वो लकड़ियाँ अगर आपने गीली और सूखी लकड़ी साथ में लगा दी, आग बुझ गई और आपने सही समय पर लकड़ियाँ नहीं लगाई या ज़्यादा मात्रा में लगा दी, तो वो आपकी अग्नि को उसकी जो डिस्टर्ब करती है और उसकी वजह से आपके भोजन का पाक नहीं हो पाता। वही अपने डाइजेस्टिव सिस्टम में होता है। ईंधन के रूप में अपना भोजन है, अगर आपने सही समय पर भोजन नहीं किया, आपको भूख है और उस टाइम आपने भोजन नहीं किया, या आपको भूख नहीं है और आपने भोजन कर लिया, अजीर्ण होने पर भी भोजन कर लिया, तो ये आपकी अग्नि को डिस्टर्ब, आपकी डाइजेस्टिव पावर को डिस्टर्ब करते हैं। और कभी आपने ज़्यादा भोजन, कभी कम भोजन, कभी बिना समय भोजन और कभी असात्म्य भोजन या प्रकृति के विपरीत भोजन, कभी ठंडा गर्म एक साथ खा लिया, या दूषित भोजन। दूषित भोजन उसको कहा जाता है जो आपने फ्रिज में आइटम रख दिया, दो तीन दिन तक पड़ा है, बासी खाना हो गया, उसको भी आप यूज़ करते हैं तो वो आपकी अग्नि को डिस्टर्ब करता है। उसके अलावा आप अल्कोहल वगैरह ज़्यादा यूज़ में लेते हैं तो वो आपकी अग्नि को डिस्टर्ब करता है। जंक फूड्स हैं, फास्ट फूड्स वगैरह हैं जिसमें ऑयल वगैरह कितने दिनों का कैसा यूज़ में आता है वो सभी जानते हैं अपन, उसको आप यूज़ लेंगे तो उससे आपकी अग्नि मंद हो जाती है और वो आपके एक ibs में मेन कारण बताया गया है। और एक और कारण है ibs का, वो है एक ही रस के भोजन का लगातार प्रयोग करना। आयुर्वेद में सात रस बताए गए हैं, मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाय। ये सातों रसों का आपके भोजन में सम्मिलित होने चाहिए। लेकिन आप लगातार मीठा खा रहे हैं, लगातार खट्टा खा रहे हैं, लगातार कसैला भोजन कर रहे हैं, तो वो भी आपके ibs का एक मेन कारण माना जा सकता है। और एक है आपके वेगों का धारण करना। आपके मल, मूत्र, वायु का वेग है, आप किसी भी इवेंट में कहीं पे भी हैं, आपको प्रेशर बनता है और आप दो तीन घंटे तक नहीं जा पाते, तो वो आपकी अग्नि को डिस्टर्ब करके ibs के रोग को पैदा करता है। और ये अग्नि मंद हो जाने से आपका फूड प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हो पाता। अनडाइजेस्टेड फूड को आम नाम दिया गया है और ये आपके पूरे शरीर में फैलता है और ये लघु से लघु, हल्के से हल्के भोजन को करने पर भी उसको नहीं पचा पाता है और ये आपके शरीर में एक विष के समान नुकसान करने वाला होता है। और ibs का एक कारण स्ट्रेस को भी माना गया है। अपना स्ट्रेस जो है वो आंतों पे सीधा असर करता है। आपके कभी भी एग्ज़ाम है, इवेंट है, कॉन्फ्रेंस, कहीं पे भी कुछ होता है तो आपके सीधे पेट में गुड़गुड़ होके लूज मोशन स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये भी ibs को ट्रिगर करने वाला पॉइंट होता है।
और फ्रेंड्स, इसके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस पीरियड्स वगैरह के टाइम में होता है तो भी ibs के symptoms देखे जाते हैं। और कुछ में क्या होता है कि डायरिया, अगर आपको लंबे समय तक अतिसार या डायरिया की प्रॉब्लम रही है, ट्रीटमेंट से वो ठीक हो गया, लेकिन आपकी आंतें कमज़ोर होती हैं और आप खान पान का ध्यान नहीं रख पाते तो वो आपके ibs को पैदा कर देती है, ibs जैसी दिक्कतें उसमें देखने को मिलती हैं। और फ्रेंड्स, कुछ ये होता है कि अगर आपको पेट दर्द रहता है और कंटिन्यू आप पेन किलर का यूज़ में लेते हैं या अननेसेसरी एंटीबायोटिक्स का यूज़ में लेते हैं तो वो आपके इंटेस्टाइन के फंक्शन को डिस्टर्ब करती हैं और वो आपके ibs को मतलब ट्रिगर करने वाले ही होते हैं ये symptoms सारे। और उसके अलावा आपके अंदर ये हेरिडिटरी भी देखा गया है, किसी के पेरेंट्स में होते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स में ये दिक्कत रही है तो उनके बच्चों में भी ये आती है। इन पेशेंट्स को ठीक होने में थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन बाकी सारे पेशेंट्स हैं वो आयुर्वेद को फॉलो करके इस ibs को जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आते हैं अपन ibs का आयुर्वेदिक उपचार क्या है, treatment of ibs in Ayurveda. अब इसके ट्रीटमेंट पे अपन देखते हैं। आयुर्वेद कहता है निदान परिवर्जन, यानी जो भी आपकी बीमारी के कारण हैं आप उनको दूर करिए, आपकी बीमारी स्वतः ठीक हो जाएगी। और यदि ऐसा नहीं है तो आप इसके अंदर सौंठ, सौंठ का बहुत अच्छा रिजल्ट है। सौंठ को आप पाउडर फॉर्म में एक एक चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं, या अदरक का छोटा सा टुकड़ा नमक लगा के भोजन के पहले आप उसका प्रयोग करें। ये आयुर्वेद में बताया गया स्पेशली कि ये आपकी अग्नि को दीप्त करता है और आपने जो भी भोजन किया है वो प्रॉपर डाइजेस्ट होता है। सौंठ के अलावा आप हरड़ है, हरड़ का चूर्ण बना के एक एक चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं। उसके अलावा यदि आपके पेट में सुई चुभने जैसा दर्द हो रहा है, सूल जैसा हो रहा है, तो आप उसमें सौंठ, हरड़, काला नमक और काली मिर्च, इनको बराबर मात्रा में लेके उनका पाउडर बना के एक एक चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं। इसके अलावा आप जीरे का पानी प्रयोग कर सकते हैं। और आयुर्वेद में छाछ, तक्र को ग्रहणी यानी ibs का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट बताया। इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा भोजन के अंदर अपने तक्र का प्रयोग करें। इसके अलावा अनार का जूस है, ये बताया। अब नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें मैं आपको डिटेल से ibs में आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना, कैसी लाइफस्टाइल अपनानी है, इस पे पूरा वीडियो लेके आ रही हूँ। आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अब आता है इसमें आयुर्वेदिक उपचार। आयुर्वेद के अंदर बिल्व फल को पूरी तरीके से ibs के ट्रीटमेंट में यूज़ लिया गया है। बिल्व अलग-अलग फॉर्म में आता है। बिल्वगिरी का आप मार्केट से बिल्वगिरी लाके उसका चूर्ण बना के प्रयोग कर सकते हैं, या रेडीमेड रूप में आपको बिल्वादी चूर्ण मिलता है, वो आप एक एक चम्मच काम में ले सकते हैं। बिल्वादी गुटिका होती है, बिल्वादी अवले होता है, अवले आप एक एक चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं। उसके अलावा आता है हिंगवाष्टक चूर्ण। हिंगवाष्टक चूर्ण को आप जब भी भोजन करने बैठे हैं तो आप एक चम्मच छाछ के साथ, एक निवाला आपने भोजन का किया, उसके बाद में आपने हिंगवाष्टक चूर्ण को छाछ में मिला के पीना होता है। और उसके अलावा है मधुकासव है, तक्रारिष्ट है, ऐसी बहुत सारी आयुर्वेद में दवाइयाँ हैं। और यदि आपके आम आती है साथ में, आप तो चित्रकादि वटी का प्रयोग कर सकते हैं और इसमें कुटज घनवटी का भी बहुत अच्छा रिजल्ट होता है।
और आयुर्वेद में स्नेह का प्रयोग बताया है अग्नि को बढ़ाने में, और स्नेह में सबसे उत्तम होता है घी। तो बहुत से मेडिकेटेड घी आते हैं जो आपके ibs को ठीक करने में अच्छा रिजल्ट होता है, लेकिन वो आप आयुर्वेद डॉक्टर से संपर्क करके ही आप उसका पूरा यूज़ में ले सकते हैं। अब ग्रहणी का जो ibs है उसका आयुर्वेद में बहुत ही अच्छा सिद्धांत बताया गया है कि आपने जो आपका अनडाइजेस्टेड फूड है उसको आम नाम दिया गया है। अगर वो आम आपके लार्ज और स्मॉल इंटेस्टाइन में है तो आपको दीपन शोधन औषधियाँ दी जाती हैं, कुछ लेक्सेटिव दिए जाते हैं और आपके दोषों को दूर करके आपके ibs को ठीक किया जाता है। लेकिन यदि वो आम दोष अनडाइजेस्टेड फूड से जो आम दोष बना है वो आपके पूरे शरीर में फैल चुका है तो आपको लंघन और पाचक औषधियों से ट्रीटमेंट होता है। और ये एक आयुर्वेद डॉक्टर ही डिसाइड कर पाता है कि दोष आपके शरीर में कितना फैला है और आपकी प्रकृति कैसी है, उसके अनुरूप ट्रीटमेंट होता है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।